बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सात अक्टूबर सन 2001 यूनाइटेड स्टेट्स ने अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया। 20 मार्च सन 2003 फिर यूनाइटेड स्टेट्स ने इराक के ऊपर हमला किया और इसके बाद शुरुआत हुई अमेरिका के इंटरनेशनल एंटी मुस्लिम प्रोपागेंडा की, पपेट स्टेट कल्चर की और रेजीम चेंज की, जहां पर देश मुसलमानों का लेकिन चलेगी इनकी, सरकार मुसलमानों की लेकिन उसमें बैठा नुमाइंदा इनका जो वेस्ट और वेस्टर्न इंटरेस्ट पे काम करेगा। अगर उसने मतलब चुने हुए नुमाइंदे ने इनकी सुनना बंद कर दी तो ये वहां से यहां पर सरकार बदलवा देंगे, नुमाइंदा बदलवा देंगे। फिर वो अपने मुल्क के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए काम नहीं करेगा, यूनाइटेड स्टेट्स और वेस्टर्न नेशंस के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए काम करेगा, इनके लिए काम करेगा। एक हिसाब से पपेट स्टेट कल्चर। अच्छा, इन सारी चीजों के बावजूद भी वो इस्लाम और मुस्लिम्स के अगेंस्ट प्रोपागेंडा करेंगे अपनी मीडिया में, ताकि वेस्ट में बैठे एक आम आदमी के मन में इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ जहर भरा जा सके। लेकिन वो सारा प्रोपागेंडा औंधे मुंह गिर गया है। क्यों? क्योंकि इस पूरे प्रोपागेंडा में अमेरिका का सबसे बड़ा इत्तेहादी था ब्रिटेन, जिसने बार-बार ये क्लेम किया कि इराक में सद्दाम हुसैन साहब की गवर्नमेंट के पास डब्ल्यू एम डीज हैं, वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शंस, मतलब वो केमिकल वेपन्स जिनका इस्तेमाल वो अपनी ही आवाम के ऊपर करेंगे। और यहां वेस्ट के अंदर दो सुपरमैन हैं, यूनाइटेड स्टेट्स और यूनाइटेड किंगडम। ये दोनों अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर इराक के लोगों को बचाएंगे। कैसे? पूरे इराक के सारे बड़े शहरों पर बॉम्बार्डमेंट्स करके, मिलियंस ऑफ लोगों का कत्ल करके और एक स्टेबल गवर्नमेंट को गिराकर। बाद में इनके यहाँ के सारे नेताओं ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि इराक को बर्बाद करने वाले हम लोग खुद थे। और जब जंग खत्म हो गई तो टोनी ब्लेयर ने किसी जोकर की तरह यह कहा कि वहां पर डब्ल्यू एम डी मौजूद नहीं था। उसके बाद सालों बाद 2016 में रोना पड़ा, रोकर अपने आप को जस्टिफाई करना पड़ा। लेकिन दुनिया को यह बात समझ में आ चुकी है कि इन सारी बातों का कोई मतलब नहीं है। जो जंग इराक के अंदर लड़ी गई थी वो सिर्फ और सिर्फ एक पॉलिटिकल लड़ाई थी, क्योंकि ये रेजीम चेंज करना चाहते थे, क्योंकि इराक की गवर्नमेंट ने साफ मना कर दिया था कि वो इराक के रिसोर्सेस को एक्सप्लॉइट नहीं करने देंगे, ये इराक के लोगों का है। अमेरिका अपने मुल्क के डेवलपमेंट के लिए इराक के ऑयल का और इराक के रिसोर्सेस का इस्तेमाल नहीं कर सकता। ये बात वहां की गवर्नमेंट ने साफ की, इन्हें चिढ़ हुई और इन्होंने वो लड़ाई की। इससे ज्यादा इस जंग की कोई डेफिनेशन नहीं है। और इसीलिए ब्रिटिश मीडिया को भी अमेरिकन मीडिया और वेस्ट के बाकी मीडिया की तरह प्रोपेगेंडा रन करने को कहा गया कि वो इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ आम लोगों के मन में जहर घोले। लेकिन इन सारी बातों का वहां पर कोई फायदा नहीं हुआ। आज यूनाइटेड किंगडम में इस्लाम सबसे तेजी से बढ़ने वाला मजहब है। उन हमलों को अभी 20 साल भी नहीं हुए और यूनाइटेड किंगडम की अपनी डेमोग्राफिक्स बदलने लगी हैं। और कमाल की बात यह है कि इस टोटल population में वन बाय फिफ्थ population whites की है, मतलब लोकल कन्वर्जन रेट भी बहुत तेजी से यूनाइटेड किंगडम के अंदर बढ़ रहा है। लास्ट 10 सालों में 50% के करीब इस्लाम यूनाइटेड किंगडम के अंदर ग्रो किया है।
और ये डेटा बहुत तेजी से बढ़ रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि क्रिश्चियनिटी डाउन हो रही है और इस वक्त क्रिश्चियनिटी भी यूनाइटेड किंगडम के अंदर माइनॉरिटी रिलीजन बन गई है। कैसे? क्योंकि वो 50% से नीचे आ गए हैं। क्योंकि आपको किसी भी मुल्क में मेजॉरिटी रिलीजन बनने के लिए 50% से ऊपर population चाहिए होती है, लेकिन क्रिश्चियनिटी 50% से नीचे खिसक चुकी है, इसलिए अब वहां पर कोई भी मेजॉरिटी रिलीजन नहीं बचा। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि स्टेट ने जो करंट डेटा प्रेजेंट किया है क्रिश्चियनिटी को लेकर और परसेंटेज बताई है, बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन ये भी कह रही है कि डेटा गलत है। क्रिश्चियनिटी और भी बुरी तरह से श्रिंक हुई है यूनाइटेड किंगडम की सोसाइटी में और ये बहुत तेजी से और भी ज्यादा खिसकेगी। 2031 तक ये सूरत हाल पूरी बदल चुकी होंगी। अच्छा, यूनाइटेड किंगडम की नई डेमोग्राफिक्स क्या है, जरा सबसे पहले आप इसे समझ लें। यूनाइटेड किंगडम में जो मुस्लिम population है वो बहुत तेजी से ग्रो हुई है, 44% के करीब एग्जैक्टली ये population बढ़ी है स्टेट के डेटा के हिसाब से। मुस्लिम population में भारी इजाफा देखा गया है इंग्लैंड और वेल्स के अंदर। अगर 2011 की बात करेंगे, मतलब लास्ट सेंसस की, तो मुस्लिम population थी 2.7 मिलियन और ये टोटल population का 5% से ऊपर था। लेकिन अब 2021 में जो नया सेंसस आया है, यहां पर मुस्लिम population हो गई है 4 मिलियन और ये टोटल population का 7% के करीब है। और कई मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन ये कह रही हैं कि ये डेटा 8% है और कुछ ही सालों में इंग्लैंड की 1/5 population मुस्लिम्स की होगी। क्रिश्चियनिटी का क्या डेटा है? क्रिश्चियनिटी में वो 50% से नीचे आए हैं। अगर आप 2011 की बात करेंगे तो christian population उस वक्त 59.3% थी, मतलब इतने लोग ये कहते थे कि वो लोग क्रिश्चियंस हैं। लेकिन 2021 में ये डेटा 13.1% पॉइंट से नीचे आ चुका है, मतलब 46.2% लोग ही इस वक्त यूनाइटेड किंगडम के अंदर ये कह रहे हैं कि वो लोग ईसाई हैं, बाकी सारे लोग इन सारी बातों से इनकार कर रहे हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा, इनके कई डेटाज इस बात का दावा कर रहे हैं कि ये population 46.2% भी नहीं है, ये population 37-38% बची है। मतलब क्रिश्चियंस पूरी तरह से कम हो चुके हैं और वहां पर मेजॉरिटी इररिलीजियस लोगों की है। ये इररिलीजियस क्या है? वो लोग जो किसी चीज में मानते ही नहीं, मतलब ना वो ईसाइयत मान रहे हैं, ना वो इस्लाम मान रहे हैं, ना वो यहूदियत मान रहे हैं। पूरी तरह से वो अल्लाह को और उसके पैगंबरों को नकार रहे हैं। वो इन सारी बातों में अब यकीन रखते ही नहीं। और इनकी population इंग्लैंड के अंदर या वेल्स के अंदर या पूरे यूनाइटेड किंगडम के अंदर सबसे बड़ा मैटर ऑफ कंसर्न है, क्योंकि ये बढ़ते हुए जा रहे हैं।
2011 के सेंसस में इनकी population थी 25.2 परसेंट और अब इनकी population है 37.3 परसेंट और आगे आकर ये और ज्यादा बढ़ जाएंगे। लेकिन अगर लोकल डेटास की मानेंगे और कुछ इंडिपेंडेंट डेटास की मानेंगे तो इररिलीजियस की population इससे भी कहीं ज्यादा है। मतलब लिबरलिज्म और फ्रीडम के नाम पर इन्होंने बनाया एक फहाश समाज जो कुछ भी सुनने को राजी नहीं है। अगर आप उससे मोडेस्टी, मोरालिटी, वैल्यूज, इन सारी चीजों की बात करेंगे तो वो अपने कान बंद कर लेगा और आपसे कहेगा ये बातें मुझे मत सिखाओ, क्योंकि यूरोप के अंदर ये चीजें हो रही हैं और स्पेशली यूनाइटेड किंगडम के अंदर हो रही हैं। अगर पादरी मॉडेस्टी की या मॉडेस्ट कल्चर की बात कर रहा है तो उसकी बातें नहीं सुनी जा रही। अगर वो होमोसेक्सुअलिटी के अगेंस्ट बोल रहा है तो भी उसकी बातें नहीं सुनी जा रही। लोगों का अब इन बातों पर रिस्पॉन्स ये है कि अपनी बातें अपने पास रखो और अपना धर्म भी अपने पास रखो। वो इन सारी चीजों को छोड़ने को तैयार नहीं है, ईसाइयत ही छोड़ने को तैयार है। अगर सिस्टर मॉडेस्ट कपड़ों की और मॉडेस्टी की बात करेगी और वुमेन से कहेगी कि ये कपड़े आपको पहनने चाहिए, ये आपके धर्म का और ये आपके कल्चर का हिस्सा है, ये यूनाइटेड किंगडम का हिस्सा है, तो वो लोग बोलेंगे कि हम इतनी मेहनत और मशक्कत नहीं करेंगे, आप अपना धर्म अपने पास रखो और ये कपड़े आप खुद पहन लो, हमें नहीं पहनने, हम ईसाइयत ही छोड़ के जा रहे हैं। और ये सब हुआ क्यों? क्योंकि ध्यान प्रोपेगेंडा में था। अब कुछ कॉमन चीजें हैं जो इस्लाम में और क्रिश्चियनिटी में ऑलमोस्ट सेम है, जो मॉडेस्टी, मोरालिटी और बेसिक वैल्यूज की बात करती हैं। उन सारी चीजों को वेस्ट के अंदर नकारा जा रहा है और ये सारी चीजें मैटर ऑफ कंसर्न है, क्योंकि इन बातों को समझने वाले इस्लाम को समझने आते थे और जब इस्लाम को समझते थे तो सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो जाता था और मोस्टली लोग यूरोप के अंदर इस्लाम को एक्सेप्ट करते थे। लेकिन अब वो चीजें, अब वो पेस स्लो होगी, क्योंकि ये इररिलीजियस population हमेशा से एक बड़ा मैटर ऑफ कंसर्न रही है। ब्रिटेन और यूरोप में ये प्रॉब्लम आगे और भी ज्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि ये जो इररिलीजियस population है ये 31 तक 60% के करीब हो जाएगी या इससे भी ज्यादा हो सकती है। और इससे क्या होगा, एक आइडियोलॉजिकल गैप बनेगा उस पूरी सोसाइटी में। जब ये आइडियोलॉजिकल गैप बनेगा तो कम्युनिज्म कहीं दूर की आइडियोलॉजी नहीं है, आपके दो मुल्क पार जर्मनी की ही है, और वो आइडियोलॉजी पूरे यूरोप के अंदर फैलेगी, ब्रिटेन के अंदर आएगी। मतलब यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम, सारे वेस्टर्न नेशंस जिस आइडियोलॉजी से लड़ने का दावा कर रहे थे वो अब इनके घर पे आकर दस्तक दे रही है और कभी भी यहां पर फैल सकती है। लेकिन इसको ये रोक नहीं पाएंगे। इररिलीजियसनेस के साथ पैदा होगी वो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी और उस कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को वेस्टर्न नेशंस रोक नहीं पाएंगे। अभी भी वक्त है, काफी कुछ संभाला जा सकता है। अच्छा, मैं बार बार इसे मैटर ऑफ कंसर्न क्यों कह रहा हूं? वो इसलिए क्योंकि अब्राहमिक रूट की वजह से इस्लामिक ग्रोथ काफी तेजी से हो रही थी। मतलब क्रिश्चियंस को ये बात मालूम थी कि ईसा अलैहिस्सलाम की इस्लाम में क्या वैल्यू है, वो पैगंबर हैं और उनका मर्तबा काफ़ी ज़्यादा बड़ा है इस्लाम के अंदर। क्रिश्चियंस को ये चीज़ मालूम थी कि इस्लाम और क्रिश्चियनिटी में काफ़ी कुछ कॉमन है, तो वो इस्लाम को जानने आते थे। जब वो इस्लाम को जानने आते थे, पढ़ने आते थे, तो वो ग्रोथ जो है बहुत तेज़ी से हो रही थी। लेकिन अब क्या होगा, जब ये इररिलीजियस सोसाइटी बनेगी तो आप हालत देख लें, पहले कम्युनिस्ट रशिया की, उसके बाद हालत चाइना की, नॉर्थ कोरिया की। मतलब अगर वेस्ट में जन्मी आइडियोलॉजी ईस्ट आ सकती है तो आप तो फाउंडर हैं कम्युनिज्म के, वो यूरोप में क्यों नहीं फैल सकती? एथेइज्म वो गेट है जो आपको कम्युनिज्म तक ले जाता है, और ये सारा गड्ढा वेस्टर्न नेशंस ने और वहां के नेताओं ने, वहां के थिंकर्स ने खुद बनाया है। अब हालत देख लो आप उनकी, हालत इतनी खस्ता है कि उस देश के कई नेशनल सेकुलर फ्रंट्स ने अभी से इस बात की मांग करनी शुरू कर दी है कि जल्द से जल्द christian मैंडेटरी प्रेयर्स को स्कूल्स, पार्लियामेंट और ऑफिसेस के अंदर से पूरी तरह खत्म कर दिया जाए, क्योंकि क्रिश्चियनिटी अब इंग्लैंड के अंदर कोई मेजॉरिटी रिलीजन नहीं बचा, इसे जल्द से जल्द एंड कर दिया जाए। ये उनकी डिमांड्स है। क्यों? क्योंकि देश के अंदर एक डीप पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और ये सारी चीजें और ज्यादा जटिल होती हुई जा रही हैं। स्कॉटलैंड टूट सकता है, इकोनॉमी बहुत तेजी से डाउन हो रही है। ब्रेक्सिट के बाद इनके नेताओं को समझ में ही नहीं आ रहा कि देश चलाना कैसे और सरकार बनानी कैसे है। ये पूरी तरह कंफ्यूज नजर आ रहे हैं। ये वही ब्रिटिशर्स हैं जो साउथ एशिया के अंदर रहकर साउथ एशियन ओरिजिन्स को इंस्पेक्टर तक नहीं बनाते थे। आज इनका पीएम या हेड ऑफ स्टेट एक इंडियन ओरिजिन है या एक साउथ एशियन ओरिजिन है। अब यहां पर एक साउथ एशियन ओरिजिन के होने का मतलब है कि इनके यहां एक डीप पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी चल रही है, क्योंकि वो कोई मजबूत नेता नहीं है, सत्ता ज्यादा दिन उनके हाथ नहीं रहेगी। इंग्लैंड के नेता आपस में लड़ रहे हैं। मतलब चले थे अमेरिका के साथ मिलकर इस्लाम को मिटाने, मुस्लिम सोसाइटीज में इनोवेशंस लाने, लेकिन हुआ क्या, क्रिश्चियनिटी ही यूके के अंदर दम तोड़ने लगी और जन्म हुआ एक ऐसे बीमार समाज का जो अब अल्लाह के वजूद से इनकार कर रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स में भी बहुत तेजी से इस्लाम ग्रो कर रहा है। अगर आप न्यूयॉर्क टाइम्स की मानेंगे तो पच्चीस हजार के करीब लोग हर साल इस्लाम को कबूल रहे हैं। हालांकि मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस के डेटा इससे भी हाई नंबर शो कर रहे हैं, लेकिन ये डेटास भी ऑलमोस्ट करेक्ट हैं। कुछ ही सालों के बाद जुडाइज्म को पीछे करके इस्लाम यूनाइटेड स्टेट्स का दूसरा सबसे बड़ा मजहब बन जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को शेयर करें। Thank you so much for joining us.